Good morning everyone, good morning students, कैसे हैं आप लोग? I welcome you on this channel English by Janmesh sir. और गाइज आज हमारा SESSION-5 है ऑन दिस डेली vocabulary. तो चलिए बच्चों क्लास को लाइव करते हैं। <clears throat> क्लास मिल पा रही है सब बच्चों को? Am I audible and visible? जी बच्चों बताइए। Ved Prakash very good morning, good morning जी। संध्या वेरी गुड मॉर्निंग। तो सब कुछ ठीक है बच्चों, चल रहा है सब कुछ सही? जी मीनू गुड मॉर्निंग। तो शुरू करते हैं बच्चों अपने वर्क को, <clears throat> अपने वर्क की शुरुआत करते हैं। तो लेते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। तो सब बच्चे मुझे बताएँ कि आप सुन पा रहे हैं? ओ, होप कि अब क्लास हमारी बिल्कुल ठीक चल रही है। <clears throat> जी Meenu, Sandhya, Ved Prakash very good morning बच्चों। ठीक है बच्चों, तो शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 1 से। हमारा SESSION-5 है आज डेली vocabulary का। <clears throat> तो बच्चों ये रहा आपका सबसे पहले कोटेशन हमारा। सबसे पहले इस कोटेशन को देखते हैं। कोटेशन हमारी कहती है कि when a person is down in the world an ounce of help is better than a pound of preaching. यानी सबसे बड़ी बात है कि अगर कोई पर्सन मुश्किल में है तो ऑब्वियसली हम उसकी हेल्प करें, है ना, बजाय इसके कि हम उसे प्रीच करें। लेकिन आप जानते हैं कि हम हमेशा सिर्फ प्रीच करते हैं, शब्दों से उसे देना चाहते हैं। आदर्श गुड मॉर्निंग। और बच्चों हमारा एक्टिविटी टाइम में ट्राई एंड लर्न में वर्ड है सबसे पहले बारबेरस। तो बारबेरस वर्ड है, इसको बढ़िया से देखेंगे हम। आते हैं जरा वर्ड पे। और ये रहा बच्चों हमारा वर्ड। मैं आपको बता दूं सबसे पहले हम एंटोनिम्स करने वाले हैं। सबसे पहले as usual we are going to do the antonyms. तो बच्चों आपको वर्ड का अपोजिट मीनिंग देखना है, सीधी सी बात यह है। यानी कि यहाँ पे डबल एक्सरसाइज हो जाती है आपकी, यानी आप उस वर्ड का मीनिंग तो जानते ही जानते हैं, साथ में आप उस वर्ड के अपोजिट मीनिंग को भी देखते हैं।
जी अर्चना, गुड, गुड मॉर्निंग। तो बच्चों देखो बारबेरस, जरा मुझे बताइए बारबेरस का मीन्स क्या होता है? अगर हम देखें तो बारबेरस का मीन्स होता है बच्चों अनसिविलाइज्ड। कैसा पर्सन? जो अनसिविलाइज्ड हो, विकेड हो एक तरह से। कैसा पर्सन हो? विकेड हो। तो अगर बारबेरस अनसिविलाइज्ड है, विकेड है, तो बच्चों इसका अपोजिट क्या बनेगा? हैवी, फेरोसियस, एनर्जेटिक या फिर काइंड बनेगा। आप खुद बताइए। जी अर्चना डी, फेरोसियस। लेकिन ध्यान से देखो, बारबेरस यानी अनसिविलाइज्ड, फेरोसियस एक जैसे हो गए। फेरोसियस का मीन्स होता है जो उग्र हो, जैसे कोई फेरोसियस एनिमल हो सकता है, तो उग्र वाली कंडीशन तो इसका सिनोनिम बनाएगी। हमने कहा है हमें अपोजिट देखना है, एंटोनिम्स। तो अनसिविलाइज्ड, विकेड यानी दुष्ट का अपोजिट क्या बनेगा? ए बनेगा संध्या, मीनू ए बनेगा, आंसर हमारा काइंड बनेगा बच्चों, ठीक है। तो बारबेरस का अपोजिट हम देखेंगे काइंड। अब जरा इसको देखो, डिसेंट। अगर हम बच्चों डिसेंट की बात करें तो मुझे बताइए डिसेंट का मीन्स क्या बनेगा? अगर हम देखें तो डिसेंट का मीन्स होता है किसी बात को डिसएग्री करना। डिसएग्री जैसे होता है ना, हमने कंसेंट नहीं दी, उसे डिसेंट कर दिया, यानी उस बात को डिसएग्री कर दिया। तो बताइए डिसएग्री का अपोजिट हमारा क्या बनेगा यहाँ पे? एग्री, ऑस्टर, डिस्टर्ब या बच्चों कोहियर? एग्जैक्टली बच्चों ए बनेगा, इट वुड बी ए। तो एग्री हमारा वर्ड है that is opposite to the meaning of dissent. बिल्कुल ठीक है, वेद प्रकाश, संध्या, अर्चना, प्रिया, मीनू, गुड बच्चों। अगले वर्ड पे आते हैं इंपेरेटिव। आप जानते हैं इंपेरेटिव का मीन्स होता है जिसमें हम आज्ञा को मानते हैं। भाई इंपेरेटिव चीज वो होती है जो हमारे लिए कंपलसरी होती है, एक तरह से हमें माननी ही माननी होती है। जैसे इंपेरेटिव सेंटेंस को आप देखते हैं, किसी को कमांड करना, एडवाइस करना, एटसेट्रा। तो ये बच्चों कैसे हैं? इंपेरेटिव यानी बाध्यकारी है एक तरह से। तो मुझे बताइए इसका ऑपोजिट क्या बनेगा? ऑब्लिगेटरी, एडज्योर, सिडेटिव या ऑप्शनल? बिल्कुल संध्या, बिल्कुल सही बात है, इट इज ऑप्शनल। देखो ऑप्शनल का मीन्स होता है आपके मन पे है, आप करें ना करें, जबकि इंपेरेटिव क्या होता है? बाध्यकारी एक तरह से। तो ऑप्शनल अगर हम देखें तो that would be opposite to imperative. जी मीनू बिल्कुल ठीक है, अर्चना बिल्कुल ठीक है, गुड वेद प्रकाश। अब आप देखेंगे बच्चों रेवरी, ये जो वर्ड है आपका रेवरी, आप जानते हैं इसका मीन्स क्या है? रेवरी का मीन्स होता है मस्ती के मूड में, मस्ती वाले मूड में। तो मस्ती अगर आप देखेंगे या मस्ती के मूड वाली बात करेंगे तो पर्सन कैसा होता है इसमें? केयरलेस होता है एक तरह से, मतलब मस्ती में होता है तो वो कुछ भी नहीं देखता। तो रेवरी वही है, काल्पनिक कंडीशन होती है, कल्पना में आप जी रहे हैं, मस्ती में जी रहे हैं। जबकि बताओ बच्चों इसका अपोजिट क्या बनेगा? इन्वर्ट, सक्सेस, ड्रीम या फिर अटेंटिव। 100% बच्चों अटेंटिव बनेगा।
जी चिराश्री ध्यान से देखो, अगर मैं ड्रीम कह दूं ये तो इसका सिनोनिम बन गया, रेवरी कह लो या ड्रीम। लेकिन जब अटेंटिव होंगे तो आप ड्रीम नहीं करते बच्चों, आप रियल वर्ल्ड में होते हैं, तो आंसर आपका अटेंटिव बनेगा। डन बच्चों, बहुत अच्छे संध्या एवरीवन। अगले क्वेश्चन पे थे इम्प्लोर। बताओ बच्चों इम्प्लोर का मीन्स क्या होता है? एक्चुअली इम्प्लोर, इम्प्लोर का मीन्स होता है एक तरह से प्रे करना, रिक्वेस्ट करना। भाई हम किसी पर्सन से किसी कंडीशन में प्रॉब्लम में है तो हम उससे रिक्वेस्ट करते हैं, प्रे करते हैं कि प्लीज हमें माफ कर दो या समथिंग। लेकिन बच्चों इसका अपोजिट अगर हम देखेंगे तो क्या सीवियर बने, सीवियर बनेगा, डिमांड बनेगा, रिवाइव बनेगा, मिलो बनेगा। 100% डिमांड बनेगा, बिल्कुल सही बात है वेद प्रकाश। तो बच्चों इसका मीन्स डिमांड बनेगा। डिमांड का मीन्स होता है आप रिक्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, आप प्रे नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप क्या कर रहे हैं, आप डिमांड कर रहे हैं। जैसे हम क्या करते हैं कि शादी के लिए जाते हैं तो लड़की का हाथ मांगते हैं, तो प्रे करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं हमारे यहाँ शादी कर दो, और जब शादी होने की बात हो जाती है तब उसके बाद में हम डिमांड करना शुरू कर देते हैं। तो इम्प्लोर पहली कंडीशन और डिमांड उसके बाद की, तो आप समझ सकते हैं दोनों में क्या डिफरेंस बन गया। अगले वर्ड पे आते हैं बच्चों 6 नंबर। जी गुड मॉर्निंग एकता। बच्चों देखो सजेसियस, देखो मैंने इसको कैसे बनाया है, एस ए जी साग। साग अगर आप एसी में बैठ के खाएँगे तो आप क्या हो जाएँगे, आप बच्चों वाइज बन जाएँगे, बुद्धिमान हो जाएँगे। आप कैसे हो जाएँगे, वाइज। भाई साग खा खा के, हरा साग खा के हम बढ़िया हो जाते हैं। तो साग अगर आप एसी में बैठ के खाते हैं आप वाइज हो जाएँगे। तो देखो अब इसके उल्टे पे जाएँगे, बताओ वाइज का उल्टा क्या बनेगा यहाँ पे, राइटियस, मैग्नेनिमस, ऑस्टेंसिबल या बच्चों स्टूपिड। बी बनेगा, एग्जैक्टली बी बनेगा, इट इज स्टूपिड। तो वाइज का हमारा अपोजिट बच्चों यहाँ पे बनने वाला है स्टूपिड। अगले वर्ड पे आते हैं वेरीगेटेड। आप जरा मुझे बताइए वेरीगेटेड का मीन्स क्या होता है? बच्चों वेरीगेटेड का मीन्स होता है जो डिफरेंट कलर्स में हो, ऐसी चीज जो डिफरेंट कलर्स से बनी हुई हो। जैसे आपने देखा है पेड़ पौधे होते हैं डिफरेंट कलर्स के होते हैं, है ना। लेकिन जब आप बात करते हैं प्लेड की, तो प्लेड होता है यहां पे डिफरेंट पौधे हैं सेम, ओके बिल्कुल सही बात है, ये हमारा अपोजिट इसका सेम बन जाएगा। तो बच्चों वेरीगेटेड और प्लेड ये दोनों के दोनों सिनोनिम है आपस में, ये दोनों सेम, अ, सिनोनिम बन जाएँगे। लेकिन जब आप इसका अपोजिट देखेंगे तो सेम बनेगा, मतलब डिफरेंट नहीं बल्कि कैसा, एक जैसा। डन। लाइक मैं प्लेड को कह दूं तो प्लेड कपड़े जैसे होते हैं, कपड़े हमारे डिफरेंट कलर्स के हो सकते हैं, फूल पौधे हमारे डिफरेंट कलर के हो सकते हैं, है ना, लेकिन सेम हमारे एक जैसे होंगे। अगला वर्ड देखेंगे 8 नंबर रिवोल्ट। बताओ बच्चों रिवोल्ट का मीन्स क्या होता है?
हाँ जी बिल्कुल नेहा, यूपी टेट, यूपी टेट, सी टेट सबके लिए फिट है। रिवोल्ट का मीन्स होता है बच्चों किसी चीज में रिवोल्ट करना, यानी क्रांति लाना, क्रांति लाना, क्रांति लाना या फिर उपद्रव करना, आप ये भी कह सकते हैं उपद्रव करना। तो देखो रिवोल्ट होती है क्रांति करना या किसी के खिलाफ साजिश करना एक तरह से। लेकिन इसका अपोजिट जो बनेगा बच्चों वो क्या बनेगा? सबमिट करना। सबमिट का मतलब क्या होता है? किसी के यहाँ पे किसी के अधीन हो जाना, आत्मसमर्पण कर देना। तो रिवोल्ट करना और आत्मसमर्पण करना दोनों वर्ड्स कैसे हैं आपस में? दोनों वर्ड बच्चों अपोजिट है। बिल्कुल जी बिल्कुल, बहुत अच्छे बच्चों। अब देखेंगे स्क्रपलस। स्क्रपलस का मीन्स होता है बच्चों सावधान होना, सावधान होना, अटेंटिव होना, अलर्ट होना। आप इसे अलर्ट भी कहते हैं, आप इसे अटेंटिव भी कहते हैं, राइट बच्चों। तो स्क्रपलस सावधान। अब बताओ इसका अपोजिट क्या बनेगा? सीजनेबल, पैरडी, स्टिल्दी या फिर केयरलेस? 100% केयरलेस बनेगा। बहुत अच्छे बच्चों, करेक्ट बात है। वेद प्रकाश, अर्चना करेक्ट हो गया, मीनू, सपना बहुत अच्छे। ये बच्चों आपका आंसर डी बनेगा, केयरलेस। डन। अब देखो अगला वर्ड है प्रेटल। बताओ प्रेटल का मीन्स क्या होता है बच्चों? What do we mean by prattle? देखो प्रेटल का मीन्स होता है अनाप शनाप बोलना, अनाप शनाप बोलना। कई बार होता है ना हम प्रेटल करते हैं, किसी पर्सन को कहते हैं अरे जा तेरे से हमें कोई काम नहीं, देखेंगे तुझे बाद में देख लेंगे, ज्यादा मत बन वरना यहीं पे कूट देंगे। तो ये प्रेटल हो गया, मतलब अनाप शनाप वर्ड हम बोल रहे हैं। जबकि इसका अपोजिट बनेगा बच्चों एक्सटोल। एक्सटोल का मीन्स होता है किसी की प्रशंसा करना, प्रेज करना, बहुत सोच समझ के वर्ड्स बोलना। यानी समझो कि हमारे आसपास का है पड़ोसी है तो हम कुछ भी बोल देंगे, प्रेटल कर देंगे उसको। लेकिन आप सोचो मोदी जी हमारी गली में आ गए या फिर कोई लीडर हमारी गली में आ गया जिसपे काफी पावर है, तो उसको हम एक्सटोल करेंगे, क्योंकि पता है पड़ोसी से तो बच जाएँगे लेकिन इससे नहीं बचेंगे, इसकी तो हमें प्रेज करनी करनी पड़ेगी। तो एक्सटोल एंड प्रेटल हमारे इस तरह से होते हैं। जी राखी गुड मॉर्निंग। अगले वर्ड पे आते हैं। अब देखो बच्चों आपको 10 वर्ड्स हमारे एंटोनिम्स के हो गए, अब आपको सिनोनिम्स देखने हैं। ये आपके सिनोनिम्स बेस्ड क्वेश्चंस हैं, सिमिलर वर्ड आपको देखने हैं, सिमिलर वर्ड। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं पेसिमिस्टिक। अब जरा मुझे बताओ पेसिमिस्टिक होता क्या है? पेसिमिस्टिक हम उसे कहते हैं जो नेगेटिव साइड को देखता है हर चीज की। जैसे अगर ग्लास हमारा बच्चों भरा हुआ है, आधा आधा यहाँ पे भरा हुआ है, तो हम ऐसे बोलते हैं ये ग्लास आधा खाली है, तो वो खाली वाली बात को देखता है, वो कभी भी भरे। जबकि ऑप्टिमिस्टिक पर्सन कैसा होता है, जो भरे हुए को देखता है, उसे हम कहते हैं ऑप्टिमिस्टिक। तो अगर अपोजिट कहें तो पेसिमिस्टिक का ऑप्टिमिस्टिक बनेगा। लेकिन बच्चों अगर इसका सिनोनिम हम कहें तो बताओ क्या बनाएँगे? सिमिलर मीनिंग क्या बनेगा? ग्लूमी। बहुत अच्छे बच्चों, ये ग्लूमी बनेगा। यानी कि पेसिमिस्टिक हमें हमेशा ग्लूमी ग्लूमी ऐसा होता है, अंधकार में रहता है, दुखी दुखी सा रहता है, तो आंसर हमारा ग्लूमी बनेगा।
टेन नंबर कैंडिड। बच्चों कैंडिड ऐसा पर्सन होता है जो बड़ा निर्दोष हो, सीधा हो, उसे कोई खास नहीं पता है, कोई भी बात होती है सबको बता देता है। तो बताओ कैसा पर्सन है, सीक्रेट, कवर, स्किलफुल या फ्रैंक? 12 का ए सीक्रेट, ओके। सी राखी, हाँ जी संध्या बिल्कुल सही बच्चों, ये सी बनेगा। एक्चुअली कैंडिड जो पर्सन होता है वो आप जैसे कैमरा होता है, कैमरा अगर रिकॉर्डिंग करता है वो कोई इसमें दिक्कत थोड़ी करता है, वो फ्रैंकली करता है, यानी कि जो सच है उसको दिखाता है। तो हम आंसर इसका बच्चों सी रखेंगे। तो कैंडिड का मीन्स है सी, यानी फ्रैंक। अगले वर्ड पे आएँगे ऑब्डुरेट। देखो मैं बता दूँ सब बच्चों को, अगर मैं कहूँ, अगर मैं बच्चों आपसे कहूँ ऑब्डुरेट या स्टबर्न, तो इन दोनों का ही मीन्स क्या जाता है, दोनों का मीन्स जाता है बच्चों जिद्दी से। किससे जाता है? जिद्दी से। जैसे एक वर्ड इसके लिए और होता है एडामेंट, एडामेंट यानी अडामेन टी के लिए कि टी ही पी के जाऊँगा, तो एडामेंट भी जिद्दी होता है, ऑब्डुरेट भी जिद्दी और स्टबर्न भी। ये तीनों वर्ड अपने आप में बहुत जबरदस्त और खूब पूछे जाते हैं। तो स्टबर्न, ऑब्डुरेट एंड एडामेंट तीनों ही वर्ड अपने जिद्दी हैं, राइट बच्चों। नीचे आ जाएँगे गायरेशन। आप जानते हैं गायरेशन क्या होता है? गायरेशन का मीन्स होता है जैसे गायरेट, वो देखा ना आपने रिलपुल, मतलब हमारी जो मशीन होती है वॉशिंग मशीन, उसमें ऐसे कपड़े घूमते हैं। कैसे घूमते हैं? गोल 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 घूमते हैं, राइट, गोल गोल घूमते हैं इस तरह से, तो इसे गायरेशन हम कहते हैं, चक्कर में, गोल गोल में। तो बताओ रेपिटेशन, इग्नोरेंट, इरेटिक या फिर रोटेशन? 100% डी बनेगा, एग्जैक्टली इट इज, बिल्कुल ठीक है वेद प्रकाश, राखी, संध्या, ये बच्चों हमारा रोटेशन बनेगा। नेहा, मीनू बहुत अच्छे जी, बिल्कुल ठीक है मीनाक्षी, दिव्या गुड मॉर्निंग। अगले आएँगे बच्चों fidget, F I D G E T. आप जानते हैं फिजिट क्या होता है? फिजिट होता है मूव अनइजीली। जैसे आपने देखा ना कई बार बच्चों के पास में स्पिनर होता है, स्पिनर कुछ इस तरह से होता है, वो स्पिनर कैसा होता है, वो किधर को भी घूमने लगता है, अनइजीली घूमता है। तो स्पिनर, जैसे स्पिनर की, अ, लाइक, अ, एक मूवमेंट होती है वो फिजिट कहलाती है। तो फिजिट कह लो या मूव अनइजीली कह लो, दोनों एक जैसे हैं। तो हम 15 नंबर का आंसर बच्चों क्या बनाएँगे यहाँ पे, ए बनाएँगे एग्जैक्टली। जी आशिका, मैराथन बस ये आजकल में पूरा हो जाएगा, उसके बाद मैराथन शुरू करते हैं। अब देखेंगे बच्चों 16 नंबर एब्रिजमेंट। आप जानते हैं एब्रिज का मीन्स क्या होता है? एब्रिज का मीन्स है छोटा करना, शॉर्टन करना, छोटा करना, ठीक है जी। तो एब्रिजमेंट का मीन्स आप बताओ खुद क्या है, सिनॉप्सिस, एम्प्लीफिकेशन, एक्सेप्ट या फिर पाथवे, इनमें से कौन सा बनेगा बच्चों?
16 का ए बिल्कुल सही आंसर है। सिनॉप्सिस, आप जानते हैं सिनॉप्सिस क्या होते हैं? जब हम पढ़ते हैं, लिखते हैं या फिर क्लास करते हैं, हम सिनॉप्सिस बनाते हैं, यानी उन नोट्स को छोटा-छोटा बना लेते हैं जिससे हमें आसानी उनको तैयार करने में। जी बच्चों बिल्कुल सही है, बहुत अच्छे। तो इट वुड बी ए, एब्रिजमेंट यानी सिनॉप्सिस। 17 नंबर पे आते हैं इनजेनुअस। आप जानते हैं बच्चों इनजेनुअस का मीन्स क्या होता है? इनजेनुअस का मीन्स होता है सीधा साधा, गऊ के जैसा सीधा। देखा है आपने, गऊ जैसा जो सीधा होता है उस पर्सन को हम क्या कहते हैं? इनजेनुअस। तो देखो क्लेवर, नॉटी, इंटेरोगेट या फिर नेव, बताओ यहां पे क्या बनेगा? इन चारों में से सीधा कौन है, आपको फाइंड आउट करना है। 100% बच्चों नेव बनेगा। नेव का मीन्स भी क्या होता है? सीधा साधा, है ना। जैसे कहते हैं वर्ड होता है डोसाइल। डोसाइल वर्ड देखा है आपने? डोसाइल का मीन्स होता है बच्चों सीधा साधा, गाय की तरह सीधा, नेव भी और इंजेनुअस भी। अगला वर्ड देखें लिटिजियस। तो बताओ बच्चों लिटिजियस क्या होता है? ऐसे कह लो जिसमें हम लिटिगेशन देनी पड़े, जिससे में हमें लिटिगेशन देनी पड़े यानी याचिका देनी पड़े। और याचिका हम कब देते हैं? जब हम कोई झगड़ा कर लेते हैं। तो क्या मीन्स बनेगा लिटिजियस का? क्वारलसम, झगड़ालू। इसको हम क्या कहते हैं बच्चों? झगड़ालू। तो झगड़ालू हमारा होता है क्वारलसम या लिटिजियस। डन बच्चों? हाँ जी करेक्ट हो गया, बहुत अच्छे। मीनाक्षी, मीनू, नीलू, राखी, संध्या, नेहा, अर्चना, वेरी गुड बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं म्यूज। अच्छा आप जानते हो म्यूज का मीन्स क्या होता है? म्यूज का मीन्स होता है बच्चों थिंक करना, है ना, थिंक करना, बड़े ध्यान से सोचना किसी के बारे में। तो आप जैसे, जैसे देखते हैं किसी जानवर को धीरे धीरे मुंह चला रहा है, मुंह चलाते चलाते सोच रहा है, बहुत ध्यान से सोच रहा है कि कल मैं क्या करूंगा, परसों क्या होगा, मेरा भविष्य क्या है, ये, ये म्यूज कहलाता है। तो बताओ इन चारों में से क्या बनेगा म्यूज का मीन्स? कन्वीन, काउंटलेस, विस्पर या फिर रूमिनेट। बताएंगे सब बच्चे? हाँ कैंटेंकरस कह सकते हैं राखी, बहुत अच्छे। देखो अगर ऐसे याद करोगे सब बच्चे, राखी ने एक वर्ड बताया हमें कैंटेंकरस, तो कैंटेंकरस इसका बच्चों सिनोनिम है, हमने कल परसों में किया था कैंटेंकरस, तो ये बिल्कुल बात सही है। इसको यहां से जोड़ देंगे कैंटेंकरस, लिटिजियस और क्वारलसम हम बना सकते हैं। सी बनेगा, बहुत अच्छे बच्चों, ये रूमिनेट बनेगा। मैं आपको बता दूं रूमिनेट का मीन्स होता है, आपने देखा जानवर जो होते हैं वो जुगाली करते हैं, जानवर जो होते हैं बच्चों वो जुगाली करते हैं, यानी कि जो खाना खाते हैं उसको फिर चबाते रहते हैं धीरे धीरे। तो चबाने का मीन्स है वो क्या करते हैं, वो पॉन्डर ओवर करते हैं, का मीन्स है थिंक करते हैं, सीरियसली बड़ा सोचते हैं जुगाली करते हुए। तो रूमिनेट इससे जुड़ा हुआ वर्ड, म्यूज का मीन्स है सोचना, जुगा, रूमिनेट का मीन्स भी क्या है, सोचना।
कैसे नाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब पहचाने, ठीक है दिव्या, कमिंग क्लासेस में, अ, बिल्कुल आपको मिलेगा। वैसे तो हमने पीछे भी बताया है, बट कमिंग क्लासेस में भी हम इस चीज को देखेंगे। आप इन क्लासेस को लगातार करते रहें बस। अब देखो बच्चों, पॉइग्नेंट आ गया, 20 पे हमारा वर्ड बन गया पॉइग्नेंट। बताइए पॉइग्नेंट का मीन्स क्या होगा? मैं आपको बता दूं, पॉइग्नेंट का मीन्स होता है ऐसे वर्ड्स या ऐसी चीजें जो दिल को चीरने वाली हों, मतलब बड़ी ही दया से भरी हुई, मार्मिक जिसे कहते हैं, दया से भरी हुई, या जच-, बच्चों जिसको कहते हैं मार्मिक वर्ड आपने सुना होगा, बड़े ही मार्मिक शब्द थे, मतलब ऐसे शब्द दिल में उतर जाए, दिल को चीर डाले। तो बताओ पॉइग्नेंट का यहां पे क्या मीन्स बनेगा? स्टर्डी, पियर्सिंग, ऑस्टेंटेशियस या बच्चों स्प्लेंडर। जी दिव्या, मैंने बेटा बता दिया है आपको, हाँ ठीक है, लाइक एंड शेयर करेंगे सब बच्चे। सी बच्चों, इसका मीन्स बनेगा पियर्सिंग। आपने पियर्सिंग देखा, जैसे कान जो होते हैं वो पियर्स किए जाते हैं, छेद कर दिया जाता है उनमें, तो बड़ा बड़ा दुख वाली कंडीशन बनती है। तो आंसर हमारा ए बनेगा, पॉइग्नेंट का मीन्स है पियर्सिंग। पकड़ में आ रही है बात आपको? मतलब एक तरह से दिल को चीरने वाले, पियर्सिंग होता है चीर के निकलने वाले, तो उसी को हम कहते हैं पॉइग्नेंट। हाँ जी बच्चों, 20 का ए बनेगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखो आपके पास में 10 क्वेश्चंस आपके एंटोनिम, सिनोनिम, और अब 10 क्वेश्चंस आपके इडियम्स फ्रेजेस पे बेस्ड हैं बच्चों, इडियम्स एंड फ्रेजेस पे बेस्ड। देखो यहाँ पे पहले में लिखा है in business one should take care not to burn one's fingers. तो बताओ बच्चों, बर्न वंस फिंगर्स का मीन्स क्या बनेगा? Suffer loss by rash decision, या फिर burn fingers when cooking, get into business without careful thinking, या बर्न फिंगर्स एज पनिशमेंट। तो जब हम बर्न करते हैं फिंगर्स को, इसका मीन्स क्या बनता है? ऊपर का शो नहीं हो रहा है, ऊपर का शो नहीं हो रहा है बेटा, होना चाहिए तो बिल्कुल दिख रहा है पूरा क्लियर। नेहा एक मिनट में देखूं जरा, शो तो हो रहा है। 21 का ए, बहुत अच्छे बच्चों, ये ए बनेगा। यानी बर्न वंस फिंगर्स का मीन्स है suffer loss by rash decision, यानी जल्दबाजी में, जैसे गर्म चाय होती है, हमने जल्दबाजी में उसमें उंगली डाल दी है ना, तो इसे हम क्या कहते हैं, suffer loss by rash decision. Question number 22 को देखेंगे सब बच्चे। अच्छा कमेंट कटे हुए हैं, ओके ओके ठीक है, शो हो रहा है, ऑल राइट। अब देखो बच्चों, यू शुड अवॉइड बर्निंग, देखो क्या लिखा है, burning the candle at both side. बच्चों ये हमारी कैंडल है, एक तरफ से जलती है, है ना, यहां से जलेगी ऐसे करके, लेकिन अगर हम इधर से भी जला दें इसको, दोनों तरफ से कैंडल जला दी, तो कैंडल दोनों तरफ से जलने के बाद रोशनी तो बढ़िया से नहीं देगी, लेकिन क्या होगा बताओ, doing without thinking, meeting a crisis, lighting both sides, या फिर exhausting one's energies by overworking in two directions. बताओ इसका आंसर क्या बनेगा? तो बच्चों आंसर 100% इसका हमारा डी बनेगा। हम एग्जॉस्ट कर रहे हैं किसी चीज को, किसी की एनर्जी को, वो भी क्या ओवर वर्किंग करा के उसे दोनों डायरेक्शंस में। बिल्कुल सही है बच्चों, आंसर हमारा डी बन जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 23 पे आते हैं और 23 कहता है present day students rarely burn the midnight oil, यानी कि मिडनाइट ऑयल को शायद ही बर्न करते हैं। तो बच्चों बताओ, अगर हम मिडनाइट ऑयल बर्न करेंगे स्टूडेंट्स के लिए तो इसका मीन्स क्या होगा? यूज ऑयल लैम्प्स या eat dishes fried in oil, work until late night, या बच्चों अंडरटेक एन इंपॉर्टेंट टास्क। जी सपना, अच्छा ठीक है, वेरी गुड, आपने सी का है आंसर। वेद प्रकाश ने भी सी का है, वेरी गुड, ये बच्चों बिल्कुल सही आंसर है। वर्क अंटिल लेट नाइट, भाई तभी तो आप मिडनाइट ऑयल को बर्न करेंगे जब आप लेट नाइट तक वर्क करेंगे। कुछ जगहों पे इसका मीन्स होता है हार्ड वर्क या हार्ड वर्किंग, और हार्ड वर्किंग पर्सन ही क्या करता है, रात को मिडनाइट ऑयल जलाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं 24, it is of no use burying, देखो इसको बरीइंग का मतलब दफनाना, burying one's head in the sand, भाई सैंड में अगर आप दफनाओगे तो फिर से बाहर आ जाएगा ड्यूरिंग अ क्राइसिस। तो इसका मीन्स है burying one's head in the sand, hiding from the enemy, avoid facing facts by pretending that they do not exist, या सिवरिंग एनिमीज हेड। बताओ बच्चों क्या बनेगा अगर हम किसी के हेड को मतलब क्राइसिस के टाइम पे सैंड में दबाते हैं। सी, बहुत अच्छे बच्चों, ये करेक्ट आंसर है, सी बनेगा हमारा, यानी कि avoid facing facts by pretending that they do not exist. जैसे आपने देखा है जो कबूतर होता है, कबूतर की तरफ बिल्ली बढ़ती चली जाती है, जब वो देखता है अब नहीं बचेगा तो वो आँखें बंद कर लेता है लास्ट में। भाई आँखें बंद करने से बिल्ली उसे दिखाई नहीं देती, अब वो जो चाहे करे। तो ये कंडीशन हमारी बिल्कुल क्या है, burying one's head in the sand. नहीं नहीं नेहा, ये आपके इडियम्स फ्रेजेस हैं बेटा, इडियम्स फ्रेजेस। वन वर्ड होते तो फिर एक ही वर्ड होता है वहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 25 बच्चों देखेंगे, बाई एंड लार्ज, आपको बताना है बाई एंड लार्ज का मीन्स क्या है, यानी by and large the examination was easy. तो टोटल ऐसे कहते हैं कुल मिला के एग्जामिनेशन आसान था, तो इसका मीन्स है कुल मिला के। तो बताओ बच्चों, on the whole, easy question, viva voce, या फिर हमारा बनता है 50%। 100% बच्चों ए बनाएँगे ऑन द होल, यानी कुल मिलाकर। 26, one should avoid building castles in the air. तो हवाई किले बनाना, इसका मीन्स क्या होता है बच्चों, हवाई किले बनाना, किसी को भी या हर किसी को हवाई किले बनाना अवॉइड करना चाहिए। तो बताओ यहाँ पे क्या बनेगा, imaging plans for achievement unlikely to be realised, building castles without good foundation, building believing in the existence of aliens या dreaming about luxurious life. A बनेगा राखी, बिल्कुल सही है। तो बच्चों हम इसमें ए बनाएँगे।
जी सोनी बेटा वर्क करो फिर इस पे, कोई बात नहीं है, गलत होता है इट्स ऑल राइट। हाँ जी बच्चों ए आंसर बनाएँगे, imaging plans for achievement unlikely to be realised. ठीक है बच्चों, तो इसको हम कहते हैं बिल्डिंग कैसल। जैसे हम अपने सपनों में देखते हैं, सपनों में क्या करते हैं, हम जाके किसी किसी से आ, किसी को अपना दोस्त बना लेते हैं, सलमान को दोस्त बना लिया, कैटरीना कैफ को दोस्त बना लिया, उनके साथ घूम रहे हैं, है ना, उनको दो थप्पड़ भी मार के आए। लेकिन आप समझो ये क्या है, ये खाली building castles in the air है। जब हम वापस सुबह उठते हैं तो हमें पता होता है एंटोनिम सिनोनिम की क्लास लेनी है, फिर से हम वहीं पे आ जाते हैं। तो ये क्या कर रहे हैं हम, building castles in the air. अगले पे आएँगे, हवाई महल बनाना, बिल्कुल सही है। 27 को देखेंगे आप लोग, she is considered to be a chip of the old block. तो बताओ बच्चों chip of the old block का मींस क्या बनेगा हमारे लिए? Chip of the old block, C, okay ठीक है। 27 का बी, ओके ठीक है। देखो बच्चों क्या है, chip of the old block, ऐसे नहीं कहते एक ही थाली के चट्टे बट्टे। हाँ, चिप ऑफ द ओल्ड, देखो इसमें क्या लिखा है, ओल्ड पर्सन नहीं, एक्सपीरियंस यूथ नहीं, पर्सन विद ग्रेट इंडी, ये लिखा है an inheritor of the parents characteristic. जो पेरेंट्स की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं वही इनहेरिटर में आती है। जैसे हम लोग हैं, हम chip of the old block हैं, जैसे हमारे मदर फादर थे हम भी वैसे ही हैं, हैबिट्स में, देखने में, ऊंचाई में, कलर में, वो सारा हमारा कॉम्प्लेक्शन वगैरह सब एक जैसा होता है काफी हद तक। तो बच्चों आंसर हमारा जो बनेगा वो क्या बनेगा, डी यहां पे, एन इनहेरिटर ऑफ द, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 28 पे आएंगे आप लोग, it is not good to live like fighting cocks. तो मतलब ये अच्छी बात नहीं है कि हम कैसे, कैसे जिएं फाइटिंग कॉक्स की तरह से। तो बताओ बच्चों लिव लाइक फाइटिंग कॉक क्या बनेगा? Have ample and excellent food, lead a brave life, live with vengeance, या फिर हैव फाइटिंग स्पिरिट। हाँ जी 28 का बच्चों सी बनेगा, यानी कि लिव विद वेंजेंस। वेंजेंस का मीन्स होता है बदले की भावना के साथ रहना। वेंजेंस जो होता है बच्चों वो क्या होता है, हमेशा बदले की भावना के साथ में जीना, क्योंकि फाइटिंग कॉक्स ऐसे ही करते हैं, एक दूसरे पे अटैक करते रहते हैं। तो आंसर हमारा सी बन जाएगा। 29 को देखेंगे बच्चों, हैव कोल्ड फीट। अब आप ये देखो, हाँ जी, अगर हमारे पैर गर्म होते हैं बजाय ठंडे के तो हम तेजी से चलते हैं, फटाफट चलते हैं, जल्दी जल्दी काम करते हैं। जैसे अगर गर्मी में आपने, आप बाहर निकलते हैं तो देखते हैं पैर तप जाएंगे तो फटाफट निकल जाते हैं। लेकिन बच्चों जब कोल्ड फीट हो जाते हैं तो आप इसका मतलब क्या हो गए, नर्वस हो गए, वहीं खड़े रहते हैं, कुछ नहीं करते। यानी इसका मीन्स क्या बनेगा, be different, be handicapped, be unconcern, या फिर बी फ्राइटेंड एंड नर्वस।
जी मीनू, आंसर ए बनेगा बच्चों। तो हैव कोल्ड फीट, ठंडे पैर होने का मतलब है फ्राइटेंड यानी कि भयभीत होना और नर्वस हो जाना, राइट बच्चों? जी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 30 को देखेंगे, come off with flying colours. जैसे मैं हमेशा आपको कहता रहता हूँ, may God bless you and you come off with flying colours. Exam के बाद में बच्चों आप क्या कैसे, अ, पेश आए, come off with flying colours. तो इसका मीन्स क्या होता है? Dressed in bright colours, wearing loose but return to colourful, या फिर emerge with honour and great success. 100% बच्चों, नेहा, वेद प्रकाश, सपना, राखी, मीनाक्षी बहुत अच्छे। ए आंसर बनेगा बच्चों, यानी emerge with, emerge with honour and great success. ठीक है बच्चों जी। अर्चना, राखी, नीलू बहुत अच्छे, श्वेता, ये करेक्ट हो गया बच्चों। अगले क्वेश्चन, अच्छा देखो ये हमारा पूरा हो गया है। So today we have completed our 30 questions based on vocabulary. अब इसको बच्चों तैयार करो। जिन बच्चों के गलत हुए हैं उनके लिए बस एक ही सजेशन है कि 30 वर्ड भी जो डेली हो रहे हैं अगर आप इनको भी तैयार करते हैं तो कुछ ही दिन में आपकी बहुत अच्छी vocabulary हो जानी है। मतलब इधर उधर भागना या फिर किसी बुक्स को देखना है फिर उसकी जरूरत ही नहीं है, इसी को बस करते जाओ। मतलब 30 वर्ड्स एक दिन में कम नहीं है, इस बात को मान लेना। तो बच्चों इसको बढ़िया से करेंगे, वीडियो को शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे जरूर। और आज का हमारा एक्टिविटी टाइम कहता है एब्जोल्व वर्ड को देखना है आपको, आपको देखना है एब्जोल्व का मीन्स क्या होता है, कमेंट करना है आपको कमेंट बॉक्स में। और बच्चों आप डाउनलोड कर सकते हैं इस पीडीएफ को अपने TELEGRAM चैनल से, TELEGRAM लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। So thank you so much for being with me. All right बच्चों, बहुत अच्छी बात है, सब लोग आते हैं इस सर्दी में भी, लेकिन इसको लगातार बना के रखेंगे, ये कोशिश रखेंगे जिससे सभी लोग बेनिफिटेड होते रहें। सो थैंक यू बच्चों, हैव अ ग्रेट टाइम।